चलिए इसके बेसिस पे कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं। तो अ, अभी जो हमने थ्योरम पढ़ी कि कोई भी रैशनल नंबर जिसका जो p बाई क्यू की फॉर्म में होगा और जिसके q को अगर हम प्राइम फैक्टराइजेशन उसका करें और वो factorisation two into five, two raise to power m into five की पावर एन की फॉर्म में अगर आ, निकलता है तो वो रैशनल नंबर का डेसिमल एक्सपेंशन हमेशा टर्मिनेटिंग होगा। इसको समझने के लिए एक बार ये जो क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिख रहे हैं आपको, इसमें थर्ड पार्ट से हम स्टार्ट करेंगे। तो थर्ड पार्ट में क्वेश्चन हमें दिया हुआ है, नंबर हमें दिया हुआ है सेवन बाई एटी, ये रैशनल नंबर है, ठीक है। इसके क्यू को जब हम प्राइम फैक्टराइज करते हैं तो हमें मिलेगा two raise to power four into five raise to power one. That means इसके क्यू को हम two raise to power m into five raise to power n की फॉर्म में लिख सकते हैं। इसका सीधा सीधा मतलब ये है कि ये इसका जो डेसिमल एक्सपेंशन होगा वो टर्मिनेटिंग होना चाहिए। तो अब ये देख लेते हैं कि कैसे निकालेंगे इसको, कैसे सपोज क्वेश्चन पूछा है कि कितने प्लेसेस के बाद टर्मिनेट होगा, उसको कैलकुलेट करने के लिए, उसको फाइंड आउट करने के लिए हम क्या करेंगे, जो टू की पावर फोर यहाँ पर है उतनी ही पावर आपको फाइव की बनानी है। तो कैसे बनाओगे, फाइव की पावर वन यहाँ पर है, अगर आप फाइव की पावर थ्री से मल्टीप्लाई कर दो तो पावर्स ऐड हो जाती हैं मल्टीप्लिकेशन में, तो फाइव की पावर थ्री से ऊपर नीचे हमने मल्टीप्लाई कर दिया तो नीचे बन गया फाइव की पावर फोर और ऊपर फाइव की पावर थ्री आ गया, ठीक है। अब आपने एक और प्रॉपर्टी पढ़ी होगी एक्सपोनेंट्स की कि अगर बेसिस हमारे डिफरेंट हो बट पावर सेम हो तो हम बेसिस का जो बेस बेस हैं जिनके ऊपर पावर्स लगी हो उनका प्रोडक्ट हम निकाल सकते हैं, मल्टीप्लाई कर सकते हैं सीधे सीधे, और जो कॉमन पावर जो कॉमन है वो ऊपर आ जाएगी। यानी टू इंटू फाइव हम कर देंगे टेन, और जो पावर है ऊपर फोर जो सेम है वो हम ऊपर पावर लगा देंगे। So ten is to power four और ऊपर हमारा five raise to power three into seven है, यानी five raise to power three का मतलब है वन ट्वेंटी फाइव। तो वन ट्वेंटी फाइव की मल्टीप्लाई सेवन से करेंगे तो हमें मिलेगा eight seventy five. Eight seventy five upon ten is to power four. Ten is to power four का मतलब है कि अगर आप डेसिमल लगाओगे तो पीछे से फोर प्लेसेस के बाद डेसिमल लगेगा। दैट मीन्स ये जो नंबर है इसका डेसिमल एक्सपेंशन आया है टर्मिनेटिंग, और कितने प्लेस के बाद टर्मिनेट हो रहा है, तो जितनी नीचे पावर होती है यहाँ पर उतने ही प्लेसेस के बाद ये टर्मिनेट होगा। दैट मीन्स फोर प्लेसेस के बाद ये टर्मिनेट होगा। ये आप यहाँ से भी देख सकते हो, two raise to power four into five raise to power power four. तो इसी इसे आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि कितने प्लेसेस के बाद ये टर्मिनेट होना चाहिए। इसी के तरीके से आप बाकी के पार्ट्स जो हैं क्वेश्चन के वो भी देख सकते हो, समझ सकते हो। थ्री अपॉन एट, जिसमें एट को अगर हम प्राइम फैक्टराइज करें तो मिलेगा आपको two raise to power three. तो यहाँ पे फाइव नहीं है तो आपको फाइव अपनी तरफ से मल्टीप्लाई आप ऊपर नीचे कर सकते हो। तो two raise to power three into five raise to power three कर देंगे। यहाँ से साफ पता चल रहा है कि जो हमारा डेसिमल एक्सपेंशन होगा वो तीन प्लेसेस के बाद टर्मिनेट होगा।
चलिए इसके बाकी के जो दो पार्ट्स हैं, वो आपको खुद सॉल्व करके देखने हैं कि जो आपका डेसिमल एक्सपेंशन होगा, वो कितने प्लेसेस के बाद टर्मिनेट होगा। आगे देखते हैं, एक और थ्योरम है जिसमें जो ये कहती है कि मान लीजिए कोई नंबर है पी बाई क्यू की फॉर्म में x p by q co primes है और वो रैशनल नंबर है। रैशनल नंबर की एक डेफिनेशन आपने ये भी पढ़ी होगी कि पी बाई क्यू की फॉर्म में तो होते हैं बट एसेंशियली उन्हें को प्राइम होना चाहिए। को प्राइम होना चाहिए माने आपस में उनका जो एच सी एफ़ है, जो पी और क्यू है, उनका जो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है वो वन होना चाहिए। को प्राइम नंबर्स हम उन नंबर्स को कहते हैं जिनका एच सी एफ़ वन होता है, जैसे कि एट और फिफ्टीन सपोज़ ठीक है? तो इनका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या है? वन तो ये दोनों को प्राइम नंबर्स है। को प्राइम नंबर्स और प्राइम नंबर्स दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। तो इन दोनों को आपस में कंफ्यूज नहीं करना है, ठीक है? तो यहाँ पे क्या लिखा है कि x equal to p q मान लो p by Q एक रैशनल नंबर है और q का अगर हम प्राइम फैक्टराइजेशन करें और वो टू इंटू फाइव की फॉर्म में ना आए तो उस केस में उस रैशनल नंबर का डेसिमल एक्सपेंशन टर्मिनेटिंग नहीं होगा। और अगर टर्मिनेटिंग नहीं होगा तो कैसा होगा? तो नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग होगा, सिंपल, ठीक है? इसका एक एग्जांपल आप यहाँ देख सकते हो। जैसे ये क्वेश्चन है ten by seven, sorry one by seven, one by seven is the number. तो वन बाय सेवन जब आप सेवन से वन को डिवाइड करोगे तो कुछ इस तरह की डिवीजन आपको मिलेगी। और यहाँ आप ध्यान से देखिए, जो फर्स्ट रिमाइंडर आया है वो आया है थ्री, और एक पैटर्न के बाद में लास्ट में जो यहाँ पे रिमाइंडर आ रहा है थ्री, अभी भी आपकी जो डिवीजन है वो ख़त्म नहीं हुई है, ये आगे भी चलती रहेगी। और क्या होगा, जो ऊपर पैटर्न लिखा हुआ है ये पैटर्न रिपीट होगा। जैसे कि क्या होगा, zero point one four two eight five seven, फिर आएगा one four two eight five seven, फिर आएगा वन फोर, तो एक ही पैटर्न रिपीट हो रहा है, ठीक है। तो ये है non terminating but repeating decimal expansion, और ये भी डेसिमल एक्सपेंशन रैशनल नंबर्स की ही होती है, ठीक है। तो इसके बाद में ये आपके चैप्टर के लास्ट में एक नोट दिया हुआ है जिसमें बताया गया है कि अगर तीन डिजिट्स आपको दी हो, तीन नंबर्स आपको दिए हो, तो उसका एलसीएम एचसीएफ आप कैसे कैलकुलेट कर सकते हो। तो ये आप यहाँ से देख सकते हो, ठीक है। बहुत ईजी है, ये फॉर्मूलेज आप अप्लाई कर सकते हो और आप कैलकुलेट कर सकते हो। तो I hope आपको ये चैप्टर अच्छे से समझ में आया होगा। Thank you.